हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Vivek Rana स्टॉक्स पर दिल से। तो दोस्तों बात करेंगे आज की लेटेस्ट न्यूज़। तो देख लेते हैं कि लेटेस्ट न्यूज़ क्या चल रही है stock market की अभी। तो दोस्तों आप स्क्रीन में देख पा रहे होगे Ircon इंटरनेशनल शेयर न्यूज़ के बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। आज स्टॉक ऑलमोस्ट 8% के आसपास ऊपर क्लोजिंग करी है और ये जो क्लोजिंग हुई है ऑलमोस्ट आप देख सकते हो 12 बजे के आसपास में एक तगड़ी न्यूज़ आई है और एक ब्रेकआउट भी हुआ है। तो दोस्तों जो न्यूज़ आई है मैं आपको पहले एक बार न्यूज़ दिखा देता हूँ। जो इनके बोर्ड मीटिंग में कंसीडर किया जा रहा है कि ये आपको बोनस इशू कर सकती है, राइट। तो मतलब एक शेयर के बदले एक शेयर आपको फ्री मिल सकता है और जो उसकी फेस वैल्यू होगी वो अनचेंज होगी, मतलब चेंज नहीं होगी। तो डेफिनेटली अगर आपको एक बोनस इशू किया जा रहा है कंपनी की तरफ से तो भैया बहुत बढ़िया है, राइट। अगर बात करते हैं कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस की तरफ से कि कैसा है कंपनी के प्रॉफिट है भी या ऐसी दे रही है आपको बोनस, तो देख लेते हैं अभी और चार्ट के माध्यम से शेयर करूंगा कि भैया स्टॉक अभी और कितना ऊपर जा सकता है। क्योंकि देखिए जब भी बोनस इशू की खबर आती है, ठीक है, अभी कंसिडर किया जा रहा है, अभी डेट अनाउंसमेंट अभी देख लेते हैं आर्टिकल के अंदर क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर अभी कंसिडर किया जा रहा है तो जब भी डेट अनाउंस होती है तो तब तक स्टॉक रैली कर सकता है, ये ज़्यादातर केसेस में देखा गया है। तो देख लेते हैं स्टॉक का अंदर आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने बीएसई में Ircon इंटरनेशनल शेयर का पूरे न्यूज़ खोल रखी है। तो दोस्तों आप देख सकते हो 30 मार्च की लेट, लेटेस्ट खबर है, ठीक है। अगर इसके अंदर हम क्लिक करते हैं तो हम देखते क्या पाते हैं। तो एक बार क्लिक कर दिया मैंने तो ये ओपन हो रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने आर्टिकल का लिंक खोल रखा पूरा, इसके अंदर क्या लिखा आपको समझा देता हूँ। 5 अप्रैल को दोबारा इनकी मीटिंग है तो उस पर कंसिडर किया जाएगा कि आपको बोनस इशू देना है या नहीं देना है। तो डेफिनेटली दोस्तों एक बार अगर न्यूज़ आ जाती है तो डेफिनेटली बोनस में आप हो सकते हैं स्टैंप लग चुकी है, राइट। तो 5 अप्रैल तक स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है Ircon इंटरनेशनल शेयर में। अब बात करते हैं भाई कंपनी का चार्ट क्या बोल रहा है और साथ में कंपनी का फंडामेंटल कैसे है। अगर कंपनी के फंडामेंटल अच्छे नहीं होंगे तो लॉन्ग टर्म में उसको होल्ड करने का कोई क्वेश्चन और सवाल नहीं उठता है। तो देख लेते हैं एक बार। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने इसका चार्ट खोला हुआ गूगल में। अगर इसका ए वन का चार्ट मैं खोलता हूँ तो आपको पता है इसका आईपीओ भी लॉन्च हुआ था बहुत जून के आसपास ही, तो बड़ा चार्ट इसका नहीं है, लेकिन हाँ दोस्तों एक रेजिस्टेंस एरिया है सौ रुपये के आसपास, ठीक है। तो सौ रुपये के आसपास का रेजिस्टेंस एरिया, तो सौ रुपये के ऊपर जैसे ये स्टॉक जाता है आपको एक लंबी रैली देखने को मिल सकती है। अगर आप चाहो तो उसमें सौ रुपये एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर सकती हो, ठीक है। तो डेफिनेटली वहाँ पर एक बार प्रॉफिट बुकिंग आप कर सकती हो। अगर बात करते आज के कामकाज की, आज का कामकाज कैसा हुआ तो उसके लेके चलता हूँ आपको एनएसई की वेबसाइट में। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने एनएसई में इसका डेटा खोला हुआ 30 मार्च का, आपको पूरा दिख सकता है आज कितनी क्वांटिटी ट्रेड हुई है और कितने लोग उसको घर लेके गए। तो 30 मार्च का डेटा आपको दिख सकता है। आज दोस्तों ऑलमोस्ट 1 करोड़ के आसपास क्वांटिटी ट्रेड की गई है और 33 लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए। काफ़ी बड़ा नंबर है कि लोग उसको घर लेके गए, ऑलमोस्ट 30% के आसपास लोग उसको घर लेके गए हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों अब लगातार ये जो सीएनसी ऑर्डर है, नॉर्मल डिलीवरी लगातार आपकी बढ़ती जाएगी। अगर बात करते हैं कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस की कि भैया कंपनी को प्रॉफिट हो भी रहा है, तो देख लेते हैं एक बार कंपनी के प्रॉफिट, राइट।
तो दोस्तों देख सकते हो इसके मैंने फाइनेंशियल रिजल्ट खोल रखे। बेसिकली इसका जो काम है कंस्ट्रक्शन का काम है, राइट। कंस्ट्रक्शन कैटेगरी में फॉल करती है और मार्केट का कंपनी का अड़तीस सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और बुक वैल्यू के हिसाब से काफ़ी सस्ते में अभी आपको मिल रही है। डिविडेंड यील्ड भाई बहुत खतरनाक डिविडेंड यील्ड कंपनी दे रही है, फाइव परसेंट से भी ज़्यादा डिविडेंड यील्ड है इस स्टॉक का। अगर बात करते हैं कंपनी में और क्या बढ़िया है तो दोस्तों देख सकते हो कंपनी ने रिड्यूस किया है डेट और साथ में जैसे मैंने आपको बताया अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रही है और साथ में साथ में दोस्तों देख सकते हो इसने आ, आपको एक अच्छा खासा डिविडेंड भी दिया है, राइट। और देख लेते हैं कंपनी में और क्या बढ़िया है, तो देख लेके चलता हूँ आपको स्टॉक की नीचे की तरफ। तो दोस्तों आप देख सकते हो आपको स्क्रीन में इसके रिजल्ट देखने को मिलेगा। दिसंबर क्वार्टर में कंपनी की जो सेल्स थी ऑलमोस्ट ठीक ठाक सेल्स थी, तेरह सौ करोड़ के आसपास की सेल्स थी, राइट। एक्सपेंसेस थोड़े आउट ऑफ कंट्रोल है, अगर ये एक्सपेंसेस को कंट्रोल करती है तो डेफिनेटली जो प्रॉफिट है वो बूम हो सकते हैं। अगर बात करते हैं कंपनी की नेट इनकम की तो कंपनी को जो प्रॉफिट हुआ है एक सौ दो करोड़ के आसपास का प्रॉफिट कंपनी ने दिखाया है और दो टू पॉइंट वन सेवन के आसपास का कंपनी का ईपीएस है, अर्निंग पर शेयर है, लगातार बढ़ रहा है। तो डेफिनेटली भाई कंपनी ने लास्ट दिसंबर क्वार्टर में बुक्स में अपने प्रॉफिट शो किए हैं। दोस्तों देख सकते हो मैंने ईयरली टू ईयरली बेसिस के प्रॉफिट खोल रखे, कंपनी की सेल्स लगातार बढ़ रही है। मार्च में तिरपन सौ करोड़ के आसपास की सेल्स थी, लेकिन जो दोस्तों आपको मैंने बताया कंपनी के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा है और प्रॉफिट में उसका इम्पैक्ट पड़ता है। कंपनी का जो प्रॉफिट है दोस्तों आप देख सकते हो, नेट प्रॉफिट आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। कंपनी के प्रॉफिट कांस्टेंट है, मतलब आप बोल सकते हो कंपनी के प्रॉफिट में ग्रोथ तो नजर आ रही है, लेकिन जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो कि कंपनी लगातार चार सालों से एक पॉजिटिव ग्रोथ दे रही है और धीरे धीरे करके ऊपर बढ़ रही है। बहुत बढ़िया है दोस्तों कि धीरे धीरे करके कंपनी ऊपर जा रही है और बुक्स में प्रॉफिट धीरे धीरे करके ऊपर बढ़ रहा है। तो डेफिनेटली भाई आप स्टॉक को रडार में रख सकते हो, प्रॉफिट के हिसाब से कंपनी एक नंबर है। अब बात करते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की कि किस किस का पैसा इन्वेस्ट है इस स्टॉक में। तो दोस्तों आप देख सकते हो ऑलमोस्ट जो पैसा लगा है प्रमोटर्स की होल्डिंग है एटी नाइन परसेंट के आसपास, गवर्नमेंट का स्टेक है मोस्टली इसमें, राइट। अगर एफ I I की बात करता हूँ, छोटा मोटा एफ I का, का इन्वेस्टमेंट भी है और आपका डी I I की इन्वेस्टमेंट भी स्टॉक में है। बाकी थोड़ा बहुत पब्लिक का पैसा लगा हुआ, तो डेफिनेटली मुझे लगता है दोस्तों, बात करता हूँ कंपनी के प्रॉफिट की तरफ से मैं दस में से आठ नंबर देना चाहूँगा और कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ से दस में से सात देना चाहूँगा। और अगर आप ऐसा कोई स्टॉक ढूंढते हैं जो आपको डिविडेंड दे, आपको एक साइड अर्निंग दे, तो डेफिनेटली भैया ये अच्छा डिविडेंड आपको दे रहा है। आप हो सकते हो कि top highest paying dividend company ये है, ठीक है, जो अभी आपको दे रही है। तो डेफिनेटली आप इसको रडार में रख सकते हो, ठीक है भाई। तो दोस्तों देख सकते हो जिसकी मैं बात कर रहा था ओ एफ एस की, वो ऑलरेडी हो चुका है। तो 88 के प्राइस में इन्होंने अपनी स्टेक बेचने का प्रयास कर रही है। ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो सिक्सटीन परसेंट का स्टेक गवर्नमेंट बेच रही है। तो डेफिनेटली भाई एक बड़ा इन्वेस्टमेंट ये हो सकता है, लगता है मुझे एफ I I और डी I इसमें डेफिनेटली इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि भैया कंपनी प्रॉफिटेबल है जैसे मैंने आपको बतलाया। और ओ एफ एस की न्यूज़ तो उसकी स्टॉक की चली रही है साथ साथ में। अब बात करते हैं कंपनी के टारगेट की, तो मैं आपको टारगेट के लेके चलता हूँ स्टॉक के चार्ट की तरफ और एक किसी ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट भी आपको दिखाता हूँ जिसके बहुत बड़े टारगेट स्टॉक के दिए गए हैं। तो दोस्तों आ, मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था अभी, तो दोस्तों देख सकते हो स्टॉक के जो टारगेट है, चॉइस ब्रोकिंग एक रिसर्च रिपोर्ट हाउस है, राइट, आप बोल सकते हो ब्रोकरेज हाउस है, उसने इसका बाय रेटिंग दिया है विद अ टारगेट ऑफ एक सौ चौहत्तर रुपये पचास पैसे, ठीक है। तो उन्होंने जो रिपोर्ट में मेंशन किया, थोड़ा उसके बारे में हाईलाइट्स पॉइंट्स आपको बता देता हूँ कि उन्होंने क्या मेंशन किया था। और ये रिपोर्ट उन्होंने आपका ऑलमोस्ट मार्च अठारह, सॉरी मार्च आठ दो हज़ार इक्कीस के आसपास दी थी। तो उन्होंने क्या कहा एक बार आप देख लो। तो आप देख सकते हो उन्होंने बहुत क्लियर वर्डों में कहा है, Ircon strong strong order book of तेईस हज़ार करोड़। भैया तेईस हज़ार करोड़ की बुक्स है, स्ट्रांग बुक है इनके पास, ठीक है भाई। और, और दोस्तों आप देख सकते हो इनका अच्छा खासा रिलेशनशिप है इंडियन रेलवे के साथ और साथ में स्ट्रांग बैलेंस शीट की भी बात की जा रही है। और दोस्तों देख सकते हो कि जैसे उन्होंने लिखा हुआ play on growing railway infrastructure, right. दोस्तों आप देख सकते हो उन्होंने ये भी मेंशन किया है कि कंपनी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे सकती है 525 करोड़ के आसपास। और दोस्तों आपको याद होगा लास्ट टाइम जो उसका प्रॉफिट था ऑलमोस्ट चार सौ पचासी करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था जो उसका एफ आई ट्वेंटी के आसपास हुआ। तो डेफिनेटली अगर 525 करोड़ का ये प्रॉफिट देती है तो भाई डेफिनेटली एक अच्छा साइन हो सकता है कि भैया कंपनी ग्रो कर सकती है फ्यूचर में। तो डेफिनेटली भाई अगर इन्होंने अनुमान लगाया तो कुछ ना कुछ सोच समझ के अनुमान लगाया होगा। दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि भैया ये पाँच परसेंट के आसपास के हिसाब से आपको इंटरेस्ट दे रही है, डिविडेंड दे रही है। और आपको पता है इंडिया में जो, जो आपका इंटरेस्ट रेट है वो कितना लो है, तो उसके हिसाब से भैया आपको, और इंडिया के छोड़ो एफ I I की मैं बात करता हूँ, ठीक है, फॉरेन इन्वेस्टर की, उनकी कंट्री में जो इंटरेस्ट रेट होता है एक परसेंट है, आधा परसेंट है, दो परसेंट के आसपास है। और ये कंपनी, ये स्टॉक आपको फाइव परसेंट के आसपास डिविडेंड यील्ड दे रही है। तो भैया एफ I I को क्या चाहिए? एफ I I को चाहिए फ्री बैठे बैठे उनका पैसा रोजाना बढ़ रहा है, क्योंकि उनको डिविडेंड यील्ड इतना अच्छा मिल रहा है इस कंपनी में। तो डेफिनेटली भाई आप स्टॉक को बाय करो ना करो, लेकिन F I I, F I I definitely investment बढ़ाने वाले हैं इस ओ एफ एस के थ्रू, जो मुझे लगता है इसमें एफ I I definitely इसको बाय करेंगे। मुझे लगता है बड़े निवेशकों का पैसा स्टॉक में लगने वाला है, तो आप इस स्टॉक को रडार में रख सकते हो। बाकी जो भी आपका सुझाव है नीचे कमेंट करके बता सकते हो, डेफिनेटली आपको उत्तर मिल जाएगा। चलिए बाय बाय।